Hello and welcome everyone, welcome to agriculture Adda247। आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आप silkworm के बारे में तो जानते ही होंगे, है ना मैम?
मैं थोड़ा कम जानती हूँ सर। <laughs> तो आज आप मुझे पढ़ाएंगे।
अच्छा ठीक है। आप silkworm को पहले हम लोग ऐसे नॉर्मली देखते हैं, दो तरीके में बांट लेते हैं, दो तरीके में।
जी।
एक तो हो जाएगा मलबरी और दूसरा नॉन मलबरी।
जी। जी, काफ़ी सारे स्टूडेंट्स को नहीं पता होता है, तो मलबरी शहतूत का पेड़ होता है जो जनरली आपके आसपास आपको देखने को मिल जाता है।
ठीक है, और जो हम लोग silk की रेयरिंग मलबरी प्लांट पे करते हैं, डोमेस्टिकेटेड या फिर नॉन डोमेस्टिकेटेड, तो उसको हम लोग मलबरी silkworm बोलते हैं। ठीक है, इसके अलावा अदर जो भी हैं हमारे, ठीक है, इरी हो गया, जैसे टसार हो गया, इरी हो गया, इन सबको हम लोग नॉन मलबरी में रखते हैं।
हम्म हम्म। अदर में कौन से कौन से आएंगे सर? जी सर। जी, ओक्स भी होता है।
तो इसकी दो कैटेगरी, हाँ, तो ये सारी की सारी चीजें हमारी नॉन मलबरी में आ जाती हैं।
हाँ।
ठीक है, लेकिन इसमें एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज आती है मलबरी silkworm में कि ये इसका क्लासिफिकेशन कैसे होता है। तो एंटमो वाली मैम,
तो स्टार्ट तो सर <laughs> यहीं से करते हैं कि इसका जो नाम है वो Bombyx mori है, और क्योंकि ये एक लेपिडोप्टेरन इंसेक्ट है, यानी कि लेपिडोप्टेरा ऑर्डर से बिलोंग करता है, तो इसीलिए इस इंसेक्ट का जो आप इमेच्योर स्टेज देखते हैं वो इस तरीके की दिखती है, जो कि ये बड़ा होकर बटरफ्लाई बन जाता है, लेकिन हमें silk उससे पहले ही लेना होता है, यानी कि हमें इसे बटरफ्लाई नहीं बनने देना होता है। राइट सर?
बिल्कुल, तो इसकी फैमिली, क्लास, इंसेक्टा आप सभी को बहुत अच्छे से पता होगा।
जी।
अगर हम इसकी लाइफ साइकिल की बात करते हैं तो लाइफ साइकिल में इसमें जो हमारी स्टेजेस होती हैं, जो हम लोग चार मेनली पढ़ते हैं, सबसे पहले इग, लार्वा, प्यूपे और एडल्ट।
जी। प्यूपा एंड एडल्ट, है ना, ये कंप्लीट लाइफ साइकिल होती है, कंप्लीट मेटामॉर्फोसिस जिसमें होता है उसमें ये चार स्टेजेस होती है। तो
अब एक छोटी सी बात आपको बताते हैं, जैसे आप जब कभी देखते होंगे कि यार एक इग मतलब कि जब अंडा हैच आउट होगा, हैच आउट होगा, इसके बाद उसमें से लार्वी निकलेगी, और यही लार्वी होती है जो फीडिंग शुरू करती है, पत्तियों को खाना शुरू करती है।
लार्वे निकलेगा। जी।
खाने के बाद में बहुत बढ़िया से जब ये अपने आप को खा के खत्म हो जाता है, मतलब ये खा खा के अपने पेट को भर लेती है, इसके बाद शुरू होता है असली खेल।
जी। प्यूपल स्टेज।
और ये प्यूपल स्टेज करते क्या है इस टाइम,
तो जी, प्यूपल स्टेज में आने से पहले ये जो इंसेक्ट है ये फीडिंग छोड़ देगा, मतलब खाना पीना छोड़ देगा। तो समझ जाइए कि इसकी अब प्यूपल स्टेज शुरू होने वाली है,
और नेक्स्ट स्टेज में आते ही ये खाना पीना छोड़ के अब silk को क्या करने लगेगा, बुनने लगेगा।
बुनने लगेगा।
और इसकी एक आदत और होती है, हमेशा पूछा जाता है कभी कभी क्वेश्चन, ये इनर टू आउटर या आउटर टू इनर? बच्चा ये आउटर टू इनर साइड में अपने ऊपर कवरिंग बनाएगा, और कवरिंग बनाते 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 फिर इसके बाद में अंदर वो बैठ जाएगा।
यस सर। इनर, बाहर से अंदर की तरफ। जी।
बैठने के बाद
तो इस कवरिंग को कोकून कहते हैं।
बिल्कुल, और कभी-कभी लोग क्या करते हैं, इस कोकून की ही हत्या कर देते हैं। अगर तुम्हें silk का अच्छा क्वालिटी लेना है तो आप या तो अगला स्टेज एडल्ट तक का इंतजार करो, वो प्यूपल बनाने के बाद अंदर रहेगा और फिर इसके बाद जब निकलेगा ना बाहर, तब उसके पास में कोई दांत नहीं होते, और दांत ना होने के कारण तब वो खा नहीं सकता।
हम्म हम्म हम्म
जब वो खाएगा नहीं कुछ तो वो मर जाएगा, और लास्टली भूखे भूखे सात से आठ दिन के अंदर ये लास्ट में खत्म हो जाता है एडल्ट।
ओके।
और इस टाइम निकल आते हैं उसके पंख, और पंख जिसके निकल आते हैं तो उड़ना शुरू करता है, मतलब इसकी जिंदगी लगभग खत्म हो जाती है।
जी।
ऐसे क्वेश्चंस बहुत पूछे जाते हैं।
जी सर।
अच्छा, एक बात और पूछी जाती है।
अच्छा सर, ये भी बहुत क्वेश्चन आता है कि प्यूपल स्टेज में जो अंदर अ, हमारा लार्वा है, वो उसको जो मारने का प्रोसेस होता है उसे क्या कहते हैं?
हम्म हाँ,
उसे स्टिफलिंग कहते हैं।
स्टिफलिंग, बिल्कुल सही। अ, बच्चा,
Killing of pupa, killing of larva inside the cocoon is known as stifling.
hmm, और इस प्रोसेस से silk की क्वालिटी को बढ़िया कर लेते हैं। अगर कभी-कभी तो इसमें दो तीन प्रोसेस और भी होते हैं, डीगमिंग आपने सुना होगा, इसके अलावा आपने एक आ, क्या बोलते हैं, जब उसको रेशे को बढ़िया निकालने का काम करते हैं, जैसे ही गर्म पानी से ही क्या करते हैं, रेशे को एक साथ जोड़ के हम लोग कर लेते हैं।
जी सर।
बहुत सारे प्रोसेस होते हैं, एक अगले वीडियो में लेके हम आएंगे इसमें कौन कौन सी क्रियाएं होती हैं, ठीक है। जैसे इसमें बहुत सारे छोटे छोटे टर्म्स आते हैं, वो सारे के सारे डिस्कस करेंगे। तब तक के लिए Radhe Radhe, thank you to all. अच्छा हाँ, वीडियो कैसा लगा ये कमेंट बॉक्स में आपको बताना है, और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है चार बजे मंथन क्लास में, और मैम की एक
और सात बजे प्रयास बैच में जो भी बच्चे प्लांट साइंसेस की तैयारी कर रहे हैं मेरे साथ जुड़ सकते हैं।
यूट्यूब पर ही। Bye bye, take care.